आज मैं लाई हूँ व्रत में बनने वाली नवरात्रों में स्पेशली आलू की सब्ज़ी बिना प्याज, टमाटर, लहसुन के। आलू की सब्ज़ी को बनाने के कई तरीके हैं, पर मेरे कहने पर जिस तरीके से मैं इस रेसिपी में शेयर करूँगी उस तरीके से बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनेगी। बिना प्याज, टमाटर, लहसुन के बनाई गई आलू की सब्ज़ी बिल्कुल सिंपल तरीके से पर बहुत ही टेस्टी डिलीशियस। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए आपको लेने हैं तीन बड़े आलू। ये boiled aloo हैं। इसे क्या करना है, आपको हाथ से रफली तरीके से फोड़ना है, बहुत ज़्यादा भी मैश नहीं करना है, रफली तरीके से बस इसे फोड़ना है। ये हो जाए तो इसे साइड रख देंगे। अब हम रेडी कर लेते हैं इसकी ग्रेवी। एक बाउल लेंगे, उसमें लेंगे एक चौथाई कप दही जो कि मैश्ड है, पूरा अच्छे से फिटा हुआ है। अब इसमें डालेंगे बाकी सारे मसाले। आधा टीस्पून degi mirch, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है इसमें। आधा ही टीस्पून kali mirch तीखेपन के लिए, और तीन चौथाई टीस्पून amchur powder, इससे खट्टापन आएगा सब्जी में और टेस्ट बढ़ा देगा ये। ढाई टीस्पून के करीब dhaniya powder, sendha namak एक टीस्पून, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही में। दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही बेल बटन दबा दीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट्स नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच पाए। जो ग्रेवी है हमारी बढ़िया से रेडी हो गई है। अब लेंगे कुकर। आप चाहें तो कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं या कोई पैन, क्योंकि इस सब्जी को हमें विसल नहीं लगवानी है। इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून घी। आप चाहें तो इस सब्जी को रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। फ्लेम को रखेंगे लो टू मीडियम। जैसे ये गर्म हो जाए इसमें डाल देंगे आधा टीस्पून जीरा। अब देखिए जो घी है अच्छे से गर्म हो चुका है। फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। ज़ीरा जो है रोस्ट हो गया है तो इसमें ऐड कर देंगे दो पीस chopped hari mirch मीडियम साइज़ की। जिसे और तीखा चाहिए वो और हरी मिर्च डाल सकता है। ये जो है मोटी हरी मिर्च है। मिक्स कर लेंगे। एक मिनट के लिए ये रोस्ट हो जाए, उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर देंगे और जो हमने दही की जो ग्रेवी है वो रेडी की थी मसालों के साथ, वो इसमें ऐड करेंगे और फिर कंटिन्यूसली स्टर करेंगे। ध्यान रखिएगा, जब आप ये दही की ग्रेवी इसमें ऐड कर रहे हो तो गैस यानी कि फ्लेम ऑफ हो। ऐसा इसलिए किया जाता है कि अगर तेज़ फ्लेम पे गैस ऑन में हम दही ऐड करेंगे तो दही जो है फट जाएगा और जो सब्जी है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। जब आप एक दो मिनट इसे अच्छे से भून लेंगे ना, उसके बाद दोबारा से गैस ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि अब कोई डर नहीं है, जो घी है वो सेपरेट होना शुरू हो गया है। अब इस टाइम पे हम पानी ऐड कर देते हैं। पानी की क्वांटिटी मैं आपको अभी बताऊंगी कैसे चेक करना है। साथ ही जो हमने आलू फोड़े थे वो इसमें ऐड कर देंगे। आलू डालने के बाद इसे स्टर करेंगे। इस टाइम पे हम चेक कर सकते हैं कि पानी की क्वांटिटी हमें कितनी रखनी है।
मुझे पर्सनली आलू की सब्ज़ी में तरी जो है यानी कि ग्रेवी ज़्यादा अच्छी लगती है, तो मैं पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रख रही हूँ। या फिर पानी की क्वांटिटी चेक करने का एक और अच्छा तरीका बताती हूँ। जितने आलू इसमें डूब जाएं, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, उतना पानी डालिएगा। अभी ये सब्ज़ी तैयार नहीं है, 10 से 15 मिनट इसे कम से कम रिजने में लगेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है, कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। ये अच्छे से रिज जाए, जैसे कि घी आप देख सकते हैं ऊपर आने लग गया है, तो ये बिल्कुल रेडी हो गई है। बस 1-2 मिनट और, और ये सब्ज़ी परफेक्टली रेडी हो जाएगी। स्टर करने के बाद देखिए आप देख सकते हैं गाढ़ापन आ गया है सब्ज़ी में। आप फ्लेम को ऑफ कर देंगे और आहा, सब्ज़ी की खुशबू तो पूरी किचन में फैल गई है। ये सब्ज़ी को ट्राई ज़रूर कीजिए इस नवरात्रि और मेरे साथ शेयर कीजिएगा अपने सजेशंस एंड कमेंट्स, कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। थोड़ा सा मैं ऊपर से इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस, साथ ही हरा धनिया। इसके बिना तो कोई भी सब्ज़ी कंप्लीट ही नहीं होती। तो रेडी है, सर्व कीजिए। और अगर आप जानते हैं कोई और बढ़िया तरीका आलू की सब्ज़ी को बनाने का नवरात्रि स्पेशल, तो ज़रूर शेयर कीजिएगा वो रेसिपी मेरे साथ। तो आपकी रेसिपी मैं लाऊंगी अपने चैनल पर आपकी फ़ोटो और आपके नाम के साथ। तो बढ़िया सा मौका है ना, तो जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में अपनी रेसिपी शेयर कीजिए। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया सी टेस्टी recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.